नमस्ते, Boblyz Cafeteria में आप सबका फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब अच्छे होंगे और अपने अपने घर पे सुरक्षित होंगे। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक केक की रेसिपी जो है Malai cake, जिसको आप घर पर बहुत आसानी से बना सकते हैं। ये केक बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है, बहुत स्वादिष्ट भी होती है। उसके साथ साथ ये आसानी से घर पर रखी सामान से बन भी जाती है। और सबसे बड़ी खासियत है ये केक में, ये केक बिना बटर और बिना ऑयल में बन के तैयार भी हो जाती है। ये केक को हम आज ओवन के बिना बेक करेंगे और ये केक में कोई भी दही या फिर विनेगर किसी का भी इस्तेमाल नहीं होती है और साथ ही में ये एगलेस भी है। तो चलिए अभी बनाना स्टार्ट करते हैं हमारा Malai cake. चैनल में पहली बार आए हैं तो ज़रूर इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच पाए। सबसे पहले हम एक कढ़ाई को प्री हीट करेंगे, मतलब एक कढ़ाई के अंदर एक स्टैंड रखेंगे और उसको कवर करके हाई फ्लेम में गर्म कर लेंगे। जब तक कढ़ाई प्री हीट हो रही है उसी टाइम के अंदर हम केक की तैयारी कर लेते हैं। सबसे पहले एक बड़े से बर्तन में हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप मलाई। घर पर जो मलाई होती है उसी मलाई का इस्तेमाल कर लेंगे और उसको अच्छे से फेंट लेंगे। थोड़ा टाइम तक अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे शुगर पाउडर। यहाँ पे मैं three fourth cup sugar powder डाल रही हूँ। फिर उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमारा मलाई और शुगर पाउडर का मिक्सचर तैयार हो गया है। इसके ऊपर हम फिर सारे ड्राई इंग्रेडिएंट को छान के ले लेंगे। हम लेंगे एक कप और उसके साथ एक चौथाई कप मैदा। मैदे की जगह पे आप गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हो। उसको अच्छे से छान लेंगे। फिर इसके अंदर हम डालेंगे वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और one fourth teaspoon baking soda. सबको छान लेंगे। फिर उसके अंदर फिर डाल देंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर। वो इलायची का पाउडर को भी छान के ले लेंगे। Malai cake में मलाई के साथ इलायची पाउडर का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है, इसलिए मैं यहाँ पे इलायची पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपको पसंद नहीं है तो उसके जगह पे आप वैनिला एसेंस का भी इस्तेमाल कर सकते हो। सबको अच्छे से मिक्स करके फिर उसके अंदर हम मिल्क ऐड करेंगे। फिर सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मुझे यहाँ पे थोड़ा सा दूध कम लग रही है तो मैं यहाँ पे और थोड़ा सा दूध ऐड कर दूँगी। मैंने यहाँ पे टोटल थ्री फोर्थ के करीब दूध ऐड किया है। फिर सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी हमारा बैटर रेडी हो गया।
ये केक का बैटर तैयार करने में मैंने कोई भी विनेगर, दही या फिर बटर या ऑयल किसी का भी इस्तेमाल नहीं किया है। ये देखिए, इस तरह का कंसिस्टेंसी होना चाहिए बैटर का। फिर एक मोल्ड के अंदर बैटर को हम डाल देंगे। आप चाहो तो बैटर में थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डाल भी सकते हो और ऊपर से गार्निश भी कर सकते हो, लेकिन मैंने कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया है। आज मैं पूरा आसानी से जो घर पर सामान होती है उसी से ही केक बना रही हूँ। अभी हमारा कढ़ाई प्री हीट हो गया है, उसके अंदर अभी मोल्ड को रख देंगे और उसको कवर करके फिर हम बेक करेंगे 45 मिनट्स तक। हम उसे लो फ्लेम में ही बेक करेंगे। देखिए, अभी हमारा केक बेक होके तैयार हो गया है। देखिए, एक टूथपिक या फिर चाकू की मदद से हम इसको चेक कर सकते हैं। देखिए, बहुत क्लीन होके बाहर आ गया, उसका मतलब केक अभी बनके तैयार हो गया। ये देखिए कितना अच्छे से बेक होके तैयार हुआ है हमारा Malai cake. तो है ना ये बहुत आसानी से बनने वाली केक, जिसको आप घर पर रखी सामान से आसानी से बना सकते हैं। आप इस तरह से Malai cake घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और आपके अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और साथ ही में अगर मेरी रेसिपी जो आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इसी उम्मीद के साथ आप सबसे अभी विदा लेती हूँ। फिर मिलते हैं और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, घर पर रहिए और सुरक्षित रहिए। गुड बाय, नमस्ते and take care. Thanks for watching.